Hi friends, my name is Rizana, friends, आज मैं आपको लेकाई हूँ Advanced filter के बारे में आपने मेरी Nep Wheatie को आगल आज मैं आपको Advanced filter के बारे में बतांगी यह कैसे यूज होता है? चलिए पहले आपको एक बार short filter के बारे बता दू ये कैसे use हमने करा था इसके लिए हमने पहले हम headline को select कर लेते हैं short filter पर जाएंगे यहाँ पर filter पर click करेंगे तो देखे हमारे drop down बनके आ जाती है हम कौन चाना हम search करना चाहते हैं हम name page search करना चाहते हैं drop down के name पर जाएंगे select all को आप हम हटा देंगे यहांपे से हमने यहांपे select all को हटा दिया है हम किस नाम को search करना चाहते हैं हम आपे चले जाएंगे हम सपना करना चाहते हैं सपना पर अपने click कर दिये और ok press करेंगे दो दो देखिए सपना कमार फने जो डिपार्टमेंट फनेचर उसने सेल हजार की किए इस तरीके से हम short filter का यूज करते हैं और इसे हटाने के लिए हम short filter में जाके filter पे click कर देंगे या control plus zip plus L पे L की press कर देंगे तो हमारी यह list सामने आ जाएगी अब हम चलते हैं advance filter के बारे में यह कैसे यूज होता है हम इस headline को copy कर लेंगे हम यहाँ पे paste कर लेते हैं जिससे कि हम हमें जल्दी से हरसानी से समझ में आ जाए अब हम advance filter का use करेंगे हमने यहाँ पे name लिया है और यह department है furniture के electronics के production के garment furniture यह है और इन्होंने यह sale की है हम जानना चाहते हैं जो हमारे department है furniture के उनका नाम क्या है और उन्होंने कितनी की sale की है हम department के नीचे ही एक formula कर यूज करेंगे equal लगाएंगे double quotes हम किसका निकालना चाहते है फनीचर का तो हम यहाँ पे फनीचर लिख देंगे बिल्कुल spelling सही लिखनी है जिससे के हमारे सही से निकल के आजाए हमने यह पे फनीचर लिख लिए है और double quotes में इसे बंद कर देंगे और enterprise कर देंगे अब चलती है हम चलते है डाटा में जाएंगे एडवांस फिल्टर का यूज करेंगे हमें क्या करना है filter the list in place इसी place में करना आई और अग्यांधर लोक सेंग कोपी में करना है तो हम पहले filter the list in place में जाते हैं अब हमसे पूछتें की लिख रेंज है एप करना चाहते हैं हम यहान पर अपनी डाटा को select कर लेंगे criteria range हमसे पूछ रहा है हम यहापर criteria range डाल देंगे हमारी यह criteria range है हमने यहापर डाल दिया है और ok press करेंगे तो देखिए हमारी जो furniture है department furniture के है वो राज है और सपना है और इन्होंने sale की है 1200 की और सपना ने furniture में sale की है 1000 की तो इस तरीके से हम advance filter का use करते है वापर जाने के लिए clear पर click करेंगे तो देखिए हमारे data सामने आ गया है अब हम चाहते हैं यह जो हमारी sale हुई है जो 1200 से जादा हो उसकी sale हमें यहापर दिखा दे और जो कम हो वो नई दिखा है तो इसके लिए हमें क्या करना होगा यहां पर हम equal लगाएंगे shift दिखा के यहापर डबल कोट लिख देंगे greater than 1200 से यह 1200 से जादा हो हम यहां पर डबल कोट लगा देंगे enter प्रेस करेंगे अब हम advance पर जाएंगे हम इसमें करेंगे copy the another location हम यहां पर किलिक कर देंगे अब हमसे पुचा list range हम यहां पर list range डालेंगे जो हमारी data बनी भी है यह हमने इसकी range दे दी है आप criteria range यह हम से criteria range पूच रहा है तो criteria range हमारी यह है हम यहां पर criteria range डाल देंगे copy to हम किदा कर ला है हमें हम यहां पर कर देते हैं हमें यहां पर copy करनी है ok प्रेस करेंगे तो देखिए furniture department जो furniture उनका नाम है राज और उन्होंने सेल किए बारासो की furniture हमारे और भी थे देखिए सपना सपना जो department ने furniture के उन्होंने हजार की किए सेल हम चाहते थे जो बारासो हो यह बारासो से ज़्यादा हो उसकी सेल दिखाए तो सपना ने हजार की सेल दिखाए है तो सेल इसमें नहीं दिखाया गया है तो फ्रेंट इस तरीके से भी हम शॉर्ट फिल्टर का यूज करते हैं उमीद करते हूं आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज मेरी इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और दोस्तों की साथ जादा ही जादा सैर करें और कमेंड करें आपको मेरी वीडियो कैसे लगी हो और मुझे लिखकर जरूर भेजें अगर कोई प्रोब्लम हो तो मुझे जरूर बता करने जिससे के मिली आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे फ्रेंट्स देखिए आप मेरी चैनल को जरूर आईएगा और देखिए मैंने बहुत सारी समय वीडियो डाल लखी है एकसल से भी है और अन्य वीडियो भी इसमें है जो आपको जानकारी समय बिलती रहेगी तो friends, good bye, take care, thank you for watching, best of luck.